नमस्कार, मैं हो ससी, आए ज्ञारखन की टॉप 25 पर मुख खबर जानते हैं आज 20 एड्स दिवास ज्ञारखन में इस फरस 1000 से अधिक मिलनाई HIV पोजेटीव एक दिसमर को 20 एड्स दिवास मनाया जाता है ज्ञारखन में एड्स से रुक्थाम के लिए टैंकिंग, टेस्टिंग और ट्रीटमेंट पर बल देने की बात कही जा रही है 2030 तक ज्ञारखन को एड्स मुक्त बनाने का टार्गेट सेट किया गया है बता दे एड्स और HIV के प्रति लोगों में जग रुपता लाने के लिए हर वरस एक दिसमर को दुनिया भर में 208 दिवस मनाया जाता है इस वरस भी देश और दुनिया भर में एक यू लाइज थीम के साथ गुरुवार एक दिसमर को इस संकल्प के साथ 208 दिवस मनाया जाएगा कि हमें HIV, AIDS समधीत और समनताओं को समाप्त करते हुए AIDS को समाप्त करना है AIDS से बचने के लिए जाच उपचार और HIV संक्रामन के रोक्थाम की गुनवाता को जहां सुनेशीत करना है वहीं HIV संक्रामन के साथ जीने वाले ब्यक्तियों को HIV समाधित भेदभाव और कलंक से बचाने के लिए भारत सरकार द्वारा बनाये गर कानून रोक्थाम एवम नियंत्रन अधिनियम 2017 को सक्रिये रूप से किर्वानित करते हुए इसके प्रति लोगों में जगरूपता लाई जाए जारखन में ठंड के दुरान इस बार मौसम मेहरबान है राज में वेस्टरन डिश्टर वेस की गतिवीती कम होने के करन ठंड समाने है और आसमान साफ है बंगाल की खाड़ी में भी इस्तिती समाने बने हुई है इससे कहीं भी बारिस नहीं हुई मौसम की इस महरबानी से राजे के पलामू को छोड़ कर अन सभी भागों में ठंड समाने है मैदानी भाग से सठे पलामों में निमतन तापमान 8.2 डिगरी तक निचे गिर गया है वहीं सुबह का कुहासा यहां परिसानी बढ़ रहा है बतादे पलामों में सर्दी काफी बढ़ गई है यहां सुबह के दवान कुहासा भी ज़्यादा है तापमान समाने से 3 डिगरी निचे है बुद्धवार को यहां करनितन तापमान 8.2 डिगरी से दर्ज किया गया है राज़ेपाल रमेस बैस ने सियम हमन्त को भेजा नोटीस जनजाती प्रामर्ष दात्री परिसद को लेकर एक बार फीर राज़भौन और राज़सरकार के बीच टकराबट गया है राज़पाल रमेस बैस ने टीसी के गठन से समधित नेमावली को और समयधानिक बताने के बावजूद टीसी की बैठक आयोजीत करने तथा इसकी सुच नराज़भौन को नहीं देने को गंभीता से लिया है उनके निर्देश पर मुख सचिव के माध्यम से राज़सरकार को नोटीस बेजा गया नोटीस का जबाब नहीं मिलने पर राज़ेपाल पांच भी अनुशूची के प्रविधानों का सहारा लेते हुए कराने नहीं ले सकते हैं बता दे राज़ेपाल के परधान सचिव नितिन मदन गुलकरनी राज़सरकार के मोखे सचिव को पत्र लिखकर राज़ेपाल की नराज़गी से अउगत कराया है जारखन में मात्रू मिरित्यू अनुपात गुजरात और करनाटक से कम मात्रू मिरित्यू अनुपात के मामले में विश्व स्वास्द संगठन की ओर सेताय किये गए सस्टनेबल डेवलप्मेंट गोल के लक्ष को हासिल कर लिया है केंद्रिये स्वास्देवं परिवार कल्यान मंत्री डाक्टर मांसुक मांडविया ने ट्वीट करके अजन काली दी है उन्होंने कहा है कि देश लगातार इस लक्ष को हासिल करने की ओर बड़ रहा है सिरी मांडविया ने कहा है कि वर्ष 2014 सुलम में मात्रू मिरित्य अनुपात 13 था जो वर्ष 2018 बिस में घटकर 97 रह गया है केंड़िये स्वास मांडविया की हलाकी इस मामले में भारत ने राष्ठट्रिये स्वास्त निति के तहत जो लक्ष रखा था उसे हासिल कर लिया इस दोरान आठ राज्यों ने बेहतरिन प्रसं किया है और उन्होंने 47 लक्ष को भी हासिल कर लिया है जारखन में बिजली संकट के बीच केंडल लाइट प्रेस कॉनफिरेंस राजी सांसल संजय सेट ने बुद्धवार को जन समस्याओ पर प्रेसवारता का आयोजन किया इस दोरान वह राजी में बढ़ते बीच संकट पर सरकार को घेरने के लिए केंडल जलाकर प्रेसवारता की प्रेसवारता में उन्होंने राजी संकट के बढ़ने पर लोगों की परेसाने भी बढ़ रही है उन्होंने कहा है कि सहरी इलाकों में बीली संकट फिर भी ठीक है लेकिन गरामी इलाकों में चीदी और खड़ाब है गरामी इलाकों में ट्रांसफर्मर की खराब हो जाने पर बनने में भी महिनों लग जाते आज की सरकार किसानों के साथ भी दोका कर रही है भारत सरकार अनाज भेजती हैं मगर गरीब को नहीं मिलता भरस्टा चार चरम पर है राज सरकार की नियत सही नहीं है उन्होंने रिम्स की खराब बेवास्ता और सहर में बढ़ती जाम की समस्या पर भी सरकार पर उंगली उठाई है रगुवर दास की बढ़ सकती हैं मुस्किले इडी ने राजे के सिर्ष पूलिस अधिकारी और रांची के सेसपी को पत्र लिखका राज सभा हाज ट्रेंडिंग 2016 तो जुले सभी दास्तावेज मांगे हैं पूलिस से मिलने मारे दस्तावेज में तथ्यों की कानूनी नजरिये से समिक्षा के बाद प्रात्मी की दर्च करने परामतिम निरने होगा बता दे राज सभा हाज स्टेंडिंग 2016 में चुनाव आयो किन देश पर जगनाथ पूर्था ने प्रात्मी की दर्च कराई गई थी इसमें IPS अधिकारी अनुराग गुपता और तत्काली नमुक्य मंत्री के प्रेस सलाकार को नामज़त अभ्यूक्त बनाया गया था बाद में इस मामले में तत्काली नमुक्य मंत्री डगबर दास को अप्रात्मी की अभ्यूक्त बनाया गया साथी इसमें ब्रश्टा चार निवारन अधिनियम की धराय जोड़ी गई पीसी एक्ट की धराय जोड़े जाने के बाद इस मामले की जाच डिएसपी को सौप दिया गया भूख से मौत के लिए मुक्या होंगे जिमेदार जार्खन राजे खाद आयोग रांची द्वारा सिम्टेगा जीले के सभी पंचायतों के मुक्या से सनवाद सा लंबित परिवाद पत्रों से समधित जन सुनवाई कारेकरम कायोजन नगर भौवन सिम्टेगा में किया गया कारेकरम में जार्खन राजे खाद आयोग के अध्याक्स हिमानसु से खर चौदरी एवाम सदस्य सबनम परवीन मुक्य रूप से उपस्थित थे कारे में जनकारी दी कारकरम में खाद सुरक्षा जिनियम से जुड़ी जन बित्लन योजना मद्याहन भयन योजना अंगनवाडी केंद्र मात्रू वंदना योजना से समधित जनकारी समधित पताधिकारी द्वारा दी गई वहीं खाद सुरक्षा जिनियम के तहा जिला पुनव कक्षप ने बताया कि जन सिकायत के अंतरगात 1-800-212-5512 एवं जीला के द्वारा जारी वाट्सेप नमबर 9334-258855 के माध्यम से भी सिकायत की जा सकती है जार्खन सरकार ने माना बंद पड़ी खदाने पर्यावरन के लिए बन रही खत्रा जार्खन के लोगों के लिए बंद पड़ी कोईला खदाने कितनी खतरनाक है और इनका क्लोजर कितना जरूरी है इस बात को जार्खन सरकार भी अब पूरी तरह समझ गई है और जार्खन के बित मंत्री डेक्टर रमेसवर उराव ने इस मामले को लेकर अपनी चिंता केंदर सरकार के सामने उजागर कर दिया है बित मंत्री रमेसवर उराव ने दिली में आयोजीत प्री बयाट मीटिंग में केंदर सरकार के सामने अपनी चिंता जताई साथ ही उन्होंने केंद्र सरकार को या जनकारी दिया है कि किस तरह कोल कम्पनियों द्वरा बंद खदानों का माइन्स कलोजर नहीं करने की वज़ा से राजे के लोगों के स्वास बर बूरा असर पढ़ रहा है जारखन में 20% महांगी हो सकती है बिजली राजे में बिजली की दरों में 20% तक बढ़ोतरी हो सकती है बिजली बित्रन निगम ने आगामी बित्यवर्ष दोया तेस चोबिस के लिए राजे बिधूत नियामक आयोग में वार्षिक राया स्वर रिपोर्ट दाखिल की है जिसक बित्यवर्ष 21-22 में 26 क्रोर तथा बित्यवर्ष 22-23 में 25 क्रोर का घाटा दिखाया गया अगामी बित्यवर्ष दोया तेस चोबिस के लिए दाखिल टैरी पेटिशन में बिजली बित्रन निगम ने 20 परत्यत तक दर्मे बढ़ोतरी का प्रस्ताव दिया है इसते बिजली उभगताओं को जटका लग सकता है जारखन के पूलिस अपसरों के साथ केंद्री ग्री सचीव की बैठक नसे के खिलाब पूरे देश में ठोस योईना बनेगी मादक पदार्थों की तसकरी रुके इसके तसकर सलाखों तक पहुंचे पूलिस की कारगर करवाई हो इससे सम जटक करेंगे जारखन के अफसरों के नाम बाबुलाल का खुला पत्र पूरो मुख मंतरी बाबुलाल मरांडी ने जारखन के अफसरों को सुझाओ देते हुए खुला पत्र जारी किया है उनके मुताबिक दबाव में गलत काम अधिकारियों को नहीं करना चाहिए इसका प योग्यों को मुखे धरा में वापस लाने की थी आदिवासी बहूल एक जीले में कुछ उगरवादियों को संसाधन देने वालों के पीछे पूलिस हाथ धोकर पड़ी हुई थी वहां के एक सीनियर पता अधिकारी को बुला कर कहा कि उन्हें मुखे धरा में लाना चाहता हू थोड़ा रहम करिए उन पर वे अधिकारी रोप पड़े और कहा कि सर ये लोग भारी बदमास हैं अमीत अगरवाल के आरोपू की सीबी आई जाच होगी जारखन हाई कोट के जस्टिस एसके दिवेदी की अधालत ने अधिवक्ता राजीव कुमार रिसुवत कांड की जाच सीबी आई को सौप दिया है अधालत ने कहा है कि सीबी आई इस बात का पता लगा है कि आखिर कुलकाता की बेवसाई अमीत अगरवाल ने जारकन हाई कोट का दिवक्ता राजीव कुमार के खिलाप दर्ज प्रात्मी की में उनके नयाईक प्ता अधिकारी जाच एजेंसियो और राजीवरी अधिकारि के साथ संब्ध होने की बात में कितनी सचाई है पूलिस कर्मी के बेटे निकले साइबर ठगी के मास्टर माइंड साइबर ठाने के पूलिस टीम ने साइबर ठगी के मामले में तिन यूगों को जसीडी से गिरफतार किया है पकड़े गए आरो पितों में सेलू कुमार पाठक और अभाय कुमार पाठक सगे भाई हाई ए मूल रूप से जसी डी के बदिया गाउ का रहने वाले हाई मिली जनकारी के मुताबिक इन दोनों के पिता पुलिस कर्मी हाई वे जार्खन पुलिस में ही कारे रहत हाई को टूट गया इस दोरान बी सीचेल प्रवंदन मुर्दाबाद समयत अने नारे लगाते हुए बी सीचेल अप्रेंटिस धर्जनों की संख्या में रंधीर वर्मा चौक पहुंचे और प्रवंदन के खिलाब जोरदार प्रतशन किया अप्रेंटिस सीप कर चुके मजदूरों का काना है कि पुरूम में सांसत की उपसीती में होई समझोते को चार महिने से अधीक हो जाने के बाद भी प्रवंदन पुरा नहीं कर रहा है यूआओ का काना है कि कम्पनी के अधिन सैक्डो अप्रेंटिस शीब कम्पनिया काम कर रही है लेकिन अप्रेंटिस शीब कर चुके यूआओ को रोजगार नहीं मिल रहा है पुरानी पेंशन के लिए सांसद घेरने की त्यारी में AIRF पुरानी पेंसन कोई दान नहीं बली के रेल करमचारियों के लिए समाजी खुरक्षा है इसे वापस लेने के लिए किसी भी हद तक जाने को त्यार हैं नई पेंसन वेजना के बिरोद में केंद्रिय करमचारी राज्य करमचारी और सिक्षकों को साथ लेने की कोशिस कर रहे हैं केंद्रिय नेत्युत में बड़े आंदोलन के त्यारी चल रही हैं देश भार के सभी सरकारी करमचारी, राजे करमचारी और केंद्री करमचारी एक जुट होकर हिसा लेंगे। प्रतम चरण में राज यास्तर पर नाई पेंशन के विरोध आंदोलन के शुरुआत कर देश बहर से 5 लाग से अधिक सरकारी करमचारियों को दिल्ली बुलाया जाएगा, वहीं दूसरे चरण में संसत का घेराव करेंगे, यह कहना है All India Railway Men's Federation के अध्यक्ष, डाक्टर एन कन या वराष्ट्रिये महामंत्री सियू गोपाल मिस्रा का, बाबुलाल मरांडी ने की मन की बात, पुर्मुख मंत्री बाबुलाल मरांडी ने अपने मुख्य मंत्री त्वक काल के अनुभव को सेयर किया है, उन्होंने ब्यूरो क्रेंसी से भी आगरा किया है कि इतिहास के प उन्होंने कानीन ब्यवास्था को लेकर अनुभाव को साधा किया। उन्होंने लिखा आये कि मेरे कारेकाल के समय उगरवादियों का उत्पात चरम पर था। मेरी योजना ज्यादा ज्यादा उग्रवादियों उनके सयोग्यों कोमों के धाराय में वापस लाने की थी जार्खन की आर्थिक इस्थिती पर नीती आयोग की रिपोर्ट गंभीर जार्खन की आर्थे किस्थिती पर निती आयो की रिपोर्ट बेहा धी गंभीर है लेकिन हेमन सरकार के रवया निरास करने वाला है उक्त बाते पुर्व सांसा जार्खन छेत्र स्वें सासित परिशत के उपाध्यक सा भाजपा नेता डाक्टर सुरज मंडन ले कही उन्होंने बियान जारी कर कहा है कि निती आयो की रिपोर्ट बेहा धी गंभीर है जिसमें गरीबी सुचकांग पर राजयों के सुची में जार्खन को सबसे निच्चे परदासित किया गया जबकि पडोसी, परदेश, उडिसा और पचिन मंगाल तक इस सुची में हम से काफी उपर है पासवा का सिक्षक समान समारोह 4 को, प्राइबेट स्कूल और चिल्डरेन वेलफेर एसोसियेशन, छारखन परदेश की ओर से 4 दिसंबर को मुरबादी इसी त्राची बिस्तों बिदाले के दिख्षांत मंटप में सिक्षक समान समारोह का उजन किया गया है इसमें सिक्षकों के लिए बच्चों द्वारा मोबाईल का इस्तेमाल एक चुनावती, विशाय पर कारेशाला भी आविजित की गई है मुख्य अतिथी बीत सक खादा पूर्ति मंत्री डक्टर आमेसर उड़ा होंगे परदेश अध्यक्स अलोक कुमार्दुवे ने बताया है कि समारोह में 2016 को समानित किया जाएगा कारेशाला में रिन पास की निदेशक डाक्टर जैती, सिमलाई वर डियेभी के पूर्वर निदेशक एलार सैनी ब्याख्यान देंगे ज्यारखन में 16 अबिसायो के लिए 55 PGT 6 को की होगी भरती ज्यारखन के इंटर कॉलेजों में प esperar गर्जाएग्यवे टीचर पदो पर बंफर भरतिया होगी राजे के जिन इंटर कॉलेजों में 16 अबिसायो के 555 PGT 6 को के पर सिरिजित किये जाएगे उनमें जन जाती यों छेत्रिय भासाओं में पचास चात्रों पर एक सिक्चा के न्युक्ति होगी जबकि आने बीसायों के लिए असी चात्रों पर एक सिक्चा के न्युक्ति होगी जार्खन के स्कोली सिक्षा भी भागने इंटर कॉलेजों में नुख वीशायो के सिक्षकों के पद सि्रेंडर का भी सभी 20 जीलों से प्रस्ताव मांगा था खर्दरमा भागपा का जीला समरनाला के समक्ष धारना परदर्शन जीला भागपा के तत्वधान में बुद्वार को जीला समधनाला के समख्ज धार्ना परदशन किया गया धार्ना की अध्यक्षिता CPI जीला कारेकारणी सदसे महेश परसाद सिंग और संचानान CPI जीला कारेकारणी सदसे पुरुसोतम यादों ने किया धारना को समुधित करते हुए भागपार राजे मंत्री महेंदर पाठक ने कहा है कि राज सरकार सभी मोर्चे पर फेल है बिदी बेवास्ता चोपट है फरस्टाचार की सीमा तूट गई है नौकर सा बेलगाम हो गए है पूरे जार्खन के अंचल अधिकारी दाकिल खारिच में कडोरों की उगाही करते हैं और अपने आला अधिकारियों को पहुचाते हैं जार्खन में 608 बालू घाट में सिर्फ 17 का टेंडर जार्खन में प्रती मां 80-100 कोडोर रूपए का बालू का अवैद करोबार हो रहा है वज़ा है कि राजे के 608 बालू घाटों में से केवल 17 बालू घाटों का ही टेंडर होना सेस जगोपर अवैद रूप से बालू का उठाव किया जा रहा है और बजारों में बेचा जा रहा है राजे में पिछले चार साथ से बालू घाटों की बंदोबस्ती नहीं हो सकी है ऐसे में सवाल उठता है कि आखरू बालू कहां से आ रहा है बालू कारोबारों का कहना है कि राज के अंधेरे में बालू घाटों से बालू की निकासी होती है और फिर अस्थानिय ग्रामिन से लेकर रंगदार, राय नितिक दल, ठाना से लेकर जीला के सिर्ष पतादिकारियों तक वसुली होती है तब एक ट्रक बालू किसी को मिलता है एक बालू कारोबार का कहना है कि राज में संगठित रूप से बालू का वैद कारोबार हो रहा है भागपा मवादी का एरिया कमांडर कमलेस यादो ने किया आत्म समर्पन भागपा मावादी का एरिया कमंडर कमले स्यादों ने बुद्धवार को आत्म सवर्पन कर दिया है परताप पूर थाना चेत्रे के चरका गाउनिवासी संकर यादों का पोत्र कमले स्यादों चात्रा के अलावा लात्यार एवं पलामो जिला में आतंक मचा रखा था उसके खिलाब विभीन थाने में हत्या मुद्भेड एवं अफ़रन जैसे कम से कम आठ मामले दर्ज है जिसमें तीन-तीन मामले पता पुर्वा मनातु थाने में तथा दो मामले कुंदा थाना में दर्ज है राज सरकार की आतंस अमर्पान अब UA पुर्वास नीती से प्रवावित होंकर कम लेस्त ने सरेंडर किया है पंकज मिस्रा को ज्हार खन सरकार का संरक्चान प्रप्त है awards enjoy कर रहा है नाई खिरासत में रहते हुए रिम्स में इलाज के दोरान उसने करीब 300 फोन कॉल किये उसका राईनितिक रसुख ऐसा रहा कि साहिव गंज थाने में उस पर दर्ज प्रत्मिकी की जाच में उसे निर्दोस बताया गया पंकज मीसरा की जमानत य molta का फिरोत करते हुए एडि की ओर से कौट में आदलिल्दी गई जमानत योजका के विरोत करते हुए इडि की ओर से कहा गया है कि अभयुगत पंकज मीसरा ने आई खिरासद में रहने के दोरान भी लागातार वर्ये पोलीस और राजे के अधिकारियों से बात करता रहा साहब गंज में बढ़ रहे एट्स पीडी जारखन के साहब गंजीले में एट्स पीड़तों की संख्या 822 के करी पहुँच गई है एट्स रोग्यों की संख्या साहिब गंजीले में लगातार बढ़ती ही जा रही है वर्ष 2008 में पहली बार 25 मरीज मिले थे 15 वर्षों में आकडा 832 तक पहुँच गया है एचावी संक्रमित लोगों की संख्या में हुई बिरिधी के बाद जीला स्वास्त विभाग के द्वारा साहिब गंज सद्र अस्पताल में अप्रेल 2020 में ए आर्टी सेंटर खुला गया ए आर्टी सेंटर खुलने के बाद एचावी पिडित साहिब गंज में इलाज कराने आने लगे तो ऐसे लोगों की संक्या भी बढ़ी साहिब गंजीले में ए आर्टी सेंटर खुलने के पहले साहिब गंजीले के सभी मरीज पाचे मंगाल के मालडा बिहार के भागलपूर वजारकन के राची धनबाद देवगार इस्थीत ए आर्टी सेंटर में अपना इलाज करा रहे थे पूर्वी सिम्हूम डीसी ने की योईनाव की समिक्षा पूर्वी सिम्हूम जीले की उपायूद बिज्जेया जाधाओर ने पोटका परखन का निरिक्षन किया इस निरिक्षन की दोरान उन्होंने परखन कर्याले में एक एक कर विकास योईनाव की समिक्षा की इस समीक्षा के दोरान डिसी ने बाल विकास पर समाज कल्यान स्वास्त कल्यान सिक्षा आपूर्ती पसुपालावन मन रेगा पीम आवास अंचल सहीत अन सभी भागों के पतादीकारियों एमकरमचारियों से सरकार के सभी उजिनागी परगाती की जनकारी ली धन्यवाद यदि आप चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर बाल का बेल एकन दबाए साची साथ वीडियो को एक लाइक कर आपने दोस्तों के सब्सक्राइब करना भूले साची साथ आप हमें कोमेंट बक्स में अपना फिडिवा एक आवास से दे थांक यू